नमस्ते विध्यार्तियों, डॉक्टर किर्ती जिन्दी की दुनिया, इस चैनल पर आपका हार्दिक स्भागत है, आज मैं आपके लिए कक्षा सात्वी हिंदी, सुलब भार्ती, इसकी सात्वी कविता, जहां चाह वहां रहा है यह लेकर आई हूँ, इसका स्वाध्याय वाला वीडियो मैंने अल्रेडी अप्लोड कर दिया है, आज हम इसके स्वाध्याय के अंतरगत जो व्याकरण का भाग दिया हुआ है, उसको देखते हैं क्यूंकि वीडियो बहुत बड़ा हो रहा था, इसलिए मैंने व्याकरण के व पाक्यों को पढ़ो, और मोटे अक्षरों में छपे शब्दों पर ध्यान दो, पढ़कर उद्देश्य विधे अलग करके लिखो, तो यहां हमको उद्देश्य और विधे क्या होता है पहले तो यह पता होना जी बच्चों, तब जाकर हम इस प्रश्न को हल कर सकते हैं, इस प्रश्न को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और हो सके तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर भी जरूर से कीजिएगा बच्चों, क्योंकि मिल बाट कर पढ़ने से ज्यान ब और विधे विधे जो है वह प्रेडिकेट है बच्चों आप जानते हैं कि जब हम किसी वाक्य में किसी चीज के बारे में बोल रहे होते हैं तो वह क्या हो जाता है हमारा उद्देश्य हो जाता है वाक्य में जिसके बारे में कुछ बताया जा रहा है वह तो उद्देश्य ह और उस चीज के बारे में जो बात बताई जाती है वह जो है उसका विधे होता है यहादा मात्रा में जो जानकरी हमें दी जाती है वह विधे कहलाता है ठीक है बच्चो तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं पहला सेंटेंस आपको दिया है हिमाले देश का गोरव है तो यहाँ ह हिमाले के बारे में बात की जा रही है किसके बारे में बात की जा रही है बच्चो हिमाले के बारे में बात की जा रही है तो हिमाले यहां पर उद्देश्य हो जाएगा और देश का गोरव है तो हिमाले क्या है हिमाले के बारे में जादा जानकरी आगे दी जा रही है तो यह हमारा विधे हो जाएगा ठीक है बचो तो कहने का मतलब उद्देश के बारे में जो जानकरी दी जाती है उस जानकरी को हम विधे कहते हैं दूसरा सेंटेंस आप देखते हैं बचो महासागर अपने देश के चरण पकारता है तो महासागर के बारे में बात की जा रही है तो मह सागर के बारे में एक्स्ट्रा जानकारी हमें दी गई है निखिल कश्मीर घूमने गया था तो निखिल हमारा उद्देश हो जाएगा बच्चो क्योंकि निखिल के बारे में बात की जा रही है क्या बात की जा रही है कि वह कश्मीर घूमने गया था तो यह जो कश्मीर घूम जानकरी हमें दी जा रही है इसलिए वह जो है विधे है परिश्रम सफलता की गुंजी है परिश्रम के बारे में बात की जा रही है इसलिए परिश्रम जो है वह उद्देश है परिश्रम के बारे में थोड़ा जादा बताया जा रहा है उसके बारे में हमें और कुछ बताया जा रहा है इसलिए बहा क्या हो जाएगा विधे हो जाएगा बच्चो तो देखू आगे में यहाँ पर इसको सौल करके दिया है हिमाले देश का गवरव है है न उद्देश और विधे अलग करके लिखना है न तो हिमाले देश का गवरव है उद्देश क्या है हिमाले विधे देश का गवर्व है दूसरा दिया है महासागर अपने देश के चरण पकारता है तो उद्देश क्या हो जाएगा बच्चो महासागर विधे अपने देश के चरण पकारता है निखिल कश्मीर घूमने गया था उद्देश हो गया निखिल विधे हो गया कश्मीर घुमने गया था निक्स देखो बच्चो मुंबई देश की आर्थिक राजधानी है तो उद्देश क्या है? मुंबई और विधे क्या हो जाएगा? देश की आर्थिक राजधानी है आगे देखते हैं परिश्रम सफलता की कुंजी है इस सब भी वाक्यों में हमें हिमाले, महासागर, निखील, मूंबई और परिश्रम आदी के बारे में जानकारी दी गई है तो वाक्य में जिसके बारे में जानकारी दी जाती है यह जिसके बारे में बताया जाता है उसे हम उद्देश्य कहते हैं वो हमारे वाक्य का उद्देश्य होता है और उस उद्देश्य के बारे में जो जानकारी दी जाती है वो हम इधे कहलाता है इसलिए यहां हिमाले के बारे में बताया गया है कि हिमाले देश का गोरो है हिमाले के बारे में क्या बताया गया है कि हिमाले क्या है देश का गोरो है तो निखिल के बारे में बताया गया है कि कोश्मिर घुमने गया था मुंबई के बारे में बताया है देश के आर्थिक राजधानी है और परिश्रम के बारे में बताया है सफलता की कुंजी है इसलिए यह सब ही यहाँ पर विधे है यानि कि यह जो रेड अक्षरों में हमने यहाँ पर लिखा हुआ है यह सारे विधे हैं बच्चो निमलिक शब्दों को वर्ण क्रमानुसार लिखिए अब यहाँ पर हमें यह वर्ण के एक रमानुसार लिखना है तो वर्ण क्या होते हैं जो अ, आ, इ, इ, य, ए, ग्या, घ्यानी तक के जो होते हैं यह सब हमारे वर्ण होते हैं और वर्ण को वर्ण को वच्चो अंग्लिश में अल्फाबेट ऐसा बोला जाता है तो वर्ण के एक रमानुसार कैसे सिक्वेंस में वो एक के बाद एक आते हैं उसके अनुसार हमें यहाँ पर शब्दों की रचना को लिखना है अब देखो बच्चों यहाँ हमें शब्द दिये हुए हैं यह संबा, पार्चाला, बर्ग, तालिया, बंजर, असंबो, विद्यागती, नीरिक्षक और संगनग, अब यह अल्फावेट के अनुसार, अल्था था हमारी वर्ण माला के अनुसार, कौनसा वर्ण पहले आता है, और कौनसा उसके बाद, फिर कौनसा और उसके बाद, इस हिसाब से हमें सिक्वेंस में इसको जमाते जाना है तो सबसे पहले अ से शुरू होने वाला शब्द आएगा बच्चो असंभो क्योंकि अ वर्ण हमारी वर्ण माला का सबसे पहला वर्ण है फिर उपलब्द आ जाएगा क्योंकि अ के बाद में कोई भी आ या बड़ी इ वाला कोई भी शब्द यहाँ पर हमको नहीं दिया गया है फिर उ वाला दिया है तो हमने उपलब्द लिखा उसके बाद में आप उ के बाद में दिखेंगे पर यहां पर पार्ट शाला बंजर और बर्गद आजाएगा बच्चो तो यह आ जाएगा यह संभा यह के बाद में आने वाला व तो विद्यार थी और यह रहल वश श स ह तो संगणक है ना इस तरीके से हम वर्ण माला के अनुसार जो है यहाँ पर इसको क्रमा अनुसार यहने सिक्वेंस के अंदर इसको लगाते हैं तो बच्चो यह प्रशन आपको समझ में आया होगा अच्छे से आप बड़ी इजीली कर पाएंगे आप जब डिक्ष्नरी देखते हैं तो डिक्ष्नरी में जो है इसी तरह से वर्ण माला एक के बाद एक जो है सिक्वेंस वाइज दिये हुए होते हैं जो है शब्द वर्ण माला से बने हुए तो बच्चो आपको यह समझ में आया होगा देखते हैं अगला प्रश्ण कहानी में आए विराम चिन्न चुन कर उनके नाम लिखो बच्चो विराम चिन्न विराम चिन्न आप देख रहे हैं यहां पर वही नाला गुरुजी नमबर वन इसमें कुन-कुन से विराम चिन हैं विराम चिन हैं यहाँ पे दोहरा अवतरण है तो यह देखिए बच्चों यहाँ पे यह डबल इंवर्टेट कॉममा दिया है न इसको हम दोहरा अवतरण चिन हैं अईसा बूलते हैं ठीके दोहरा हमारे पास पुर्ण विराम इसमें दिया हुआ यह देखिए बच्चों यहाँ पुर्ण विराम है मराठी में डॉट होता है पुर्ण विराम और達 titre हे हें कॉल आदि में इस त्पैड में बहुत यहाँ पर देखो बच्चों यह हमें विसमे सुचक चिन्ह दिया हुआ है इसको हम मराधी में उद्गार आर्थी चिन्ह बोलते हैं है न बच्चो और यहां पर हमें पुर्ण विराम दिया हुआ है था हमने पुर्ण विराम इसे दो हमें यहां पर विराम चिन्ह दिखाई देते हैं आगे दिखते हैं बच्चो, जहां चाह वहां राह अब जहां चाह वहां राह में हमें सिंगल इन्वर्टेट भी दिखाई दे रहा है बच्चो नमबर चार देखते हैं क्या हम में से किसी ने भूत देखा है तो यहाँ पर प्रश्न वाचक चिन्न जो है वो दिया हुआ है यहाँ पर आप प्रश्न सुचक चिन्न या प्रश्न वाचक चिन्न ऐसा कुछ भी लिख सकते हैं बच्चो दोनों ही सही है पांच नमबर पे देखते हैं ये संभा गाओं की पाटशाला की गंटी बजी अब यहाँ पे देखें कहीं पर हमें कोई भी चिन्न नहीं दिखाई दे रहा है सिर्फ अंत में हमें पुर्ण विराम ही देखता है इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पर पुर्ण विराम छे नमबर में आपको दिया है बच्चो जब कभी शहर गए हैं बड़े बड़े पुल भी देखे हैं तो यहां आप देखोगे बच्चो यहां पर आपको जो है अल्प विराम दिखाई दे रहा है यहां पर यह हमें योजग चिन्न दिखाई दे रहा है बच्चो यह यहां यह पूर्ण विराम है ठीक है इस तरह से साथवा नंबर हमें दिया हुआ है कि वहां बच्चे वहां ब पिराम चिन्हों को देखा बच्चो अगला प्रशन आपको इस तरीके से आ सकता है इस लेसन में से कि जहां चाह वहां राह पाट से हिंदी मराठी समोच्चारित शब्दों की सुची बनाओं यह हिंदी और मराठी में दोनों यह शब्द जो है बोले जाते हैं लेकिन दोनों बाता हैं वह हमें यहां पर बताना है तो कलम शब्द जो है बच्चो इसका मराठी में अर्थ होता है पानुन की धारा या दफा जबकि इस कलम को हिंदी में बोला जाता है लेखनी या पेन जिससे हम लिखते हैं कलम है न और बच्चो दूसरा शब्द दिया है कांच कांच को मराठी में बोला जाता है पीडा या यंत्रना पीडा तकलीफ है न बच्चो और हिंदी में कांच का और्थ होता है शीशा आईना ये ना मीरर बच्चो और काठी जो है मराठी में कार्थ होता है दंडा या चडी जब की हिंदीurat होता है पेड का सुखा हुआ मोटा अंग यहने उसका तना ने बच्चो आगे दिखते हैं थे तो हिनदी समुचांए चबद दिया है काय जबकि हीं में उसको कांटा को I भी बोला जाता है हिंदी भास्षा में अब देको हिंदी मराथी समोचेरिक छब्द दीया है काला इसको मराथी में बोलते है मिश्रण्ट तो काला उन्हें मिश्रण्ट कैसे बच्चो जब छोटे बच्चे होते हैं उनको अगर दाल रोटी मिक्स करके खुपचूर के उसको नरम करके खिलाया जाता है तो उसको कहा जाता है काला गोपाल काला है ना गोपाल काला में क्या करते बच्चों सब तरह के पदालतों को मिला कर और प्रसाद बनाया जाता है तो काला मिंज मिश्रण है ना और हिंदी में इसी काले का अर्थ होता है काला रंग खाता खाता को मर खाती शब्द भी आता है, खाती को भी ताला बोला जाता है बच्चो, अब दीखिए हिंदी मराथी समोचारी शब्द है खाद, खाद को खानी की चीज, यहने खाद्य पदार्थ हो गेरे, इस तरीके से हम मराथी में उसको यूज करते हैं, जबकि हिंदी में खात का अर्थ ह होता है, उर्वरक फर्टिलाइजर बच्चो, है न, और हिंदी मराथी समोचारी शब्द दिया गार, गार का मतलब मराथी में होता है ठंडा, है न, एकदम ठंडा, जबकि हिंदी में उसका अर्थ होता है, ओले या बर्फ का गोला, बच्चो, गार्या, गार्या यहने या फिर बर्फ का गोला, जब ओले गिरते हैं बारिश में, तो हम उसको बुलते हैं कि आज ओले पढ़ रहे हैं या फिर आज तो गार गिर रहे हैं न, इस तरीके से बात की जाती बच्चो, आपको वीडियो कैसा लगा, मुझे बताईएगा ज़रूर मिलती हूँ आप से क करना मिल कोई भी न भूले